नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। यूपी में सियासत अभी भी गरमाई हुई है। एक तरफ बाबा का बुलडोजर जो है वो लगातार samajwadi party के नेताओं पर चल रहा है, तो वहीं ब्रेक लगाने के लिए इस बुलडोजर पर अब samajwadi party के मुखिया अखिलेश यादव भी मैदान में उतर चुके हैं। दरअसल जिस तरह से विधायक शहजील इस्लाम के पेट्रोल पंप पर और उसके बाद विधायक रोशन लाल वर्मा के घर पर बुलडोजर चला, उसी मामले की जांच के लिए अब अलग-अलग प्रतिनिधि मंडल का गठन किया गया है, जो कि 25 और 26 अप्रैल को मामले की जांच के लिए बाकायदा वहां पर पहुंचेंगी। वहीं सपा के प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल की ओर से शनिवार को जारी बयान के अनुसार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अ-, akhilesh yadav के निर्देश पर अब ये प्रतिनिधि मंडल वहां जाएंगी और पूरे मामले की जांच करेंगी कि सरकार द्वारा द्वेषपूर्ण भावना से बुलडोजर चलाया गया या फिर सच में इस मामले में कोई सबूत था सरकार के पास। इसकी जांच जो है अब akhilesh yadav की ये प्रतिनिधि मंडल करेगी। ऐसा कहा जा रहा था कि बाबा का जो बुलडोजर है वो द्वेषपूर्ण भावना की वजह से सपा के नेताओं पर चलाया जा रहा है और इस पर ब्रेक लगाने के लिए अब akhilesh yadav ने अपने प्रतिनिधि मंडल को, अ, को जो है वहां भेजा है और यहां पर दो अलग-अलग प्रतिनिधि मंडल का गठन किया गया है जो कि अब मामले की पूरी जांच करेगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस पूरे मामले की जांच में क्या निकलकर सामने आता है। फिलहाल देखने को तो यही मिल रहा है कि जिस तरह से बाबा का बुलडोजर चल रहा है उस पर ब्रेक लगाने के लिए अब akhilesh yadav भी मैदान में उतर चुके हैं और उन्होंने साफ तौर पर अपने एक्शन से ये दिखा दिया है कि अगर उनके नेताओं पर बुलडोजर चलेगा तो वो चुप बैठने वालों में से नहीं है। आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।